हेलो प्यारे बच्चों, विनिंग एज स्टडी पॉइंट में रोहित कुमार आपका स्वागत करते हैं। बच्चों, साइंस के लिए आज मैं आपको फर्स्ट क्लास प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। मुझे पता है कि बच्चों काफी लेट हो चुका है और आप सभी को इस चीज से बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी पड़ रही है और आगे थोड़ी सी करनी पड़ सकती है, क्योंकि थोड़ा हमारा कोर्स लेट हो गया है। और लेट होने का कारण क्या है कि भाई हम लोगों को इस कोरोना वायरस जैसी महामारी का सामना करना पड़ रहा है और इस महामारी की वजह से हम लोग आर्थिक स्थिति में भी थोड़े पीछे जा चुके हैं और पढ़ाई में भी काफी पीछे जा चुके हैं। जबकि हम लोग अप्रैल से ही तैयारी करना शुरू कर देते हैं टेंथ क्लास के लिए, बोर्ड के एग्जाम के लिए। और इन्हीं सब चीजों में बच्चों हमें एक डेढ़ महीने का ज्यादा वक्त लग गया इंतजार करते करते कि अब लॉकडाउन खुलेगा, अब लॉकडाउन खुलेगा। लेकिन अब जब ऐसी सिचुएशन आ चुकी है लॉकडाउन कि भाई आगे बढ़ रहा है, इतनी महामारी महामारी फैल रही है और इस तरीके का एक बहुत बड़ा संकट हमें फेस करना पड़ रहा है, तो हमें इन सब संकटों से रुकना नहीं है, उसका सामना करना है, सेफ रहना है, घर पे रह के पढ़ाई करनी है, ठीक है। क्योंकि बोर्ड के पेपर में जब सिलेबस आपका आएगा जिस भी हिसाब से, वो जब कटेगा तब हमें पता चल ही जाएगा, आपको भी पता चल जाएगा। तो जब जितना सिलेबस कटेगा फिलहाल हम तब के तब देखेंगे, लेकिन चैप्टर शायद कोई ना कटे, टॉपिक्स कट जाए वो एक अलग बात है। तो चैप्टर्स तो ऑलमोस्ट सारे ही शायद आएंगे, तो हम एक एक करके सारे चैप्टर को कवर करना शुरू करते हैं। और बच्चों पूरी ईमानदारी के साथ अब लगेंगे और बहुत अच्छे से करेंगे, धीरे धीरे आराम आराम से। और मेरी पूरी उम्मीद है कि मैं आप लोगों को सिलेबस हर साल की तरह जिस तरीके से मैं दो महीने पहले करा देता हूं, इस बार भी दो महीने पहले आपको सिलेबस करा दिया जाएगा, ठीक। चाहे मुझे अपनी तरफ से एक्स्ट्रा क्लास लेना पड़े, एक्स्ट्रा टाइम देना पड़े, मैं देकर ये फटाफट आपको चैप्टर्स कराता चला जाऊंगा, डाउट सॉल्व करता चला जाऊंगा। जो भी डाउट आते रहेंगे मुझे मार्क करके मेरे व्हाट्सएप नंबर पर भेजते रहिए, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट आता है इससे नंबर पे मेरे से बात कीजिए, व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो आप इन सारी चीजों को फॉलो करके आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि टेंथ क्लास के अंदर बच्चों हमें बहुत ही जागरूक होके बहुत ही जागरूक होके ईमानदारी से हमें पढ़ाई करनी पड़ती है, क्योंकि इसी क्लास से हम ये फैसला लेते हैं कि हाँ जी हमें आगे किस फील्ड में जाना है और किस तरीके से अपने आप को आगे बढ़ाना है। तो जब बच्चों हमारे सामने ये एक इतना बड़ा मतलब प्लेटफॉर्म आ चुका है कि भाई इसी के जरिए हम तय कर सकते हैं कि हम किस फील्ड में जाने वाले हैं। देखिए, तय आप आगे भी जाके कर सकते हैं, लेकिन बच्चों का सबसे जो आधार होता है किसी करियर को आगे बढ़ाने में वो टेंथ क्लास ही होती है। तो हम बच्चों यहां से शुरू करते हैं, ठीक है। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग CHEMICAL REACTION AND EQUATION, रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण की शुरुआत करते हैं। चलिए, नाइन्थ क्लास में आप लोगों ने इस बारे में, मैटर के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है। पदार्थ है कि भाई सॉलिड, लिक्विड, गैस, ठीक है, उनको अलग अलग तरीके से जोड़ के, तोड़ के, नई चीजें बना के, बहुत सारी चीजें आपने दिखा के कि भाई हाँ इक्वेश इक्वेशन भी लिख के देखी आपने और CHEMICAL REACTION होते हुए भी देखी। हाँ जी, आग जला रहे हैं, क्या हो रहा है, ठीक है। एक सिंपल सा उदाहरण, एक सिंपल सा उदाहरण लेते हैं हम। अब जैसे आप लोग मान लीजिए आपने भाई कोई भी एक प्रोग्राम बन, बनाया कि चलो भाई आज ना हम कुछ ठंडाई वगैरह पीते हैं, तो कैसे पिए? तो आपने कहा कि आपके फ्रेंड में से किसी एक ने बोला कि भाई मेरे को आता है, तो कहा कि चल भाई बना। तो उसने कहा कि ठीक है जी, एक पानी ले आओ, पहले ठंडा पानी ले आओ अच्छे। तो ठंडा पानी ले आए। फिर कहा कि नहीं भाई चीनी भी ले आओ, चीनी भी ले आए। हमने उसको चीनी उसमें मिलाना शुरू किया। पानी का टेस्ट पहले क्या था, कुछ नहीं, लेकिन जब चीनी मिला दिया तो हल्का सा मीठा तो होगा, ठीक है। अब और बेहतरीन बनाने के लिए उसमें नींबू और थोड़ा नमक भी मिलाया, और टेस्ट हुआ। और भी फिर कुछ बनाने के लिए उसमें पुदीना मसाला वगैरह जो भी डालना डाल दिया हमने। तो मतलब जब लास्ट में वो सारी चीजें मिल गई तो हमें प्रोवाइड क्या हुआ? क्या वो पानी रह गया? क्या वो पानी चीनी, ऐसे हम बोलते कभी पानी चीनी नमक का घोल पी रहे भाई, है? हम अगर उसे भी कहते हैं ओ आर एस का घोल, लेकिन जब सिकंजी पीते तो क्या कहते हैं, सिकंजी पी रहे हैं। चाय में आप दूध चाय पत्ती वगैरह ऐसा बोलते हो? नहीं, सीधा बोलते हैं हम भाई चाय पी रहे हैं, टी पी रहे हैं। क्यों बोलते हो? क्योंकि बच्चों ये कई सारे कंपोनेंट्स जब आपस में मिलके, मेरी बात को ध्यान से सुनना मैं क्या कह रहा हूं, जब कई सारे कंपोनेंट्स आपस में मिलके, कई सारे पदार्थ आपस में मिलके एक नए सब्सटेंस का, ठीक है, एक नए सब्सटेंस का फॉर्मेशन करते हैं, तो उसी को CHEMICAL EQUATION AND REACTION कहते हैं। इक्वेशन तो मैं आपको लिख के दिखाऊंगा, ठीक है, और रिएक्शन इसे ही कहते हैं, ठीक। जरूरी नहीं है कि बहुत सारे, दो और दो से अधिक की बात की जा रही है कि दो और दो से अधिक चीजों को जब आपस में मिलाएं तो मिलाने के बाद जो भी नई चीज हमें प्राप्त हो वो किसमें कहला, वो क्या कहलाती है बच्चों? CHEMICAL REACTION, रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। जैसे कि मैंने अभी आपको बता दिया भाई, कि कोई भी छोटा सा उदाहरण ले लो, किसी भी दो चीज को आप आपस में मिला लो, मिलाते ही वो आपके लिए क्या बना देता है भाई, मिलाते ही आपके लिए वो CHEMICAL REACTION बना देता है। इवन आपके घर में जो पेंट होता है, व्हाइट वॉशिंग होती है, तो उस टाइम पे भी देखते हो उसमें कई सारी चीजें आपस में मिली हुई आती है। तो जब वो मिलते हैं, इसके ऊपर पॉलिश होता है, तो वो आपस में एक गैस के साथ मिलती है और फिर आपके लिए एक चमकदार कमरा तैयार हो जाता है। तो वो भी एक रिएक्शन है। तो बच्चों कई सारी चीजें आपको यहाँ पे दिखने को मिलेंगी, जिसमें मैं आपको सबसे पहले डेफिनेशन CHEMICAL REACTION की बता रहा हूं कि CHEMICAL REACTION की डेफिनेशन क्या होती है। तो CHEMICAL REACTION की डेफिनेशन होती है बच्चों, डेफिनेशन होती है chemical composition of substance changes और new substance, changes और new substance are formed is called chemical reaction. ठीक है बच्चों, मेरी बात समझ में आ रही है सभी बच्चों को कि CHEMICAL REACTION का हमने क्या देखा कि ऐसे केमिकल सब्सटेंस, ऐसे केमिकल सब्सटेंस, ऐसे रासायनिक पदार्थ जो आपस में मिलकर नए पदार्थों को, उत्पादों को जन्म देते हैं, बनाते हैं, उत्पाद करते हैं, उसी को क्या बोला जाता है भाई, रासायनिक अभिक्रिया। ठीक है, और अब आती है बात केमिकल EQUATION क्या चीज है, रासायनिक समीकरण क्या चीज है। तो बच्चों जब इसी रिएक्शन को, जब इसी अभिक्रिया को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं लिखकर, रिप्रेजेंट करते हैं कैसे, लिखकर, तो उसी को कहा जाता है समीकरण। ठीक है, आइए एक एग्जांपल के साथ। अच्छा, CHEMICAL REACTION के लिए आप दो लाइन छोड़, तीन लाइनें छोड़ दे, दो से तीन लाइनें छोड़ देंगे, इसके बारे में लिखवाऊंगा, और केमिकल EQUATION के लिए भी दो से तीन लाइनें छोड़ देंगे, इसके लिए भी मैं लिखवाऊंगा। और सीधा आते हैं भाई कि आखिरकार CHEMICAL REACTION और EQUATION को समझते हैं कि ये होता कैसे है। तो बच्चों पहला ही प्रैक्टिकल मैं आपके सामने लेने जा रहा हूं, मैग्नीशियम रिबन। ये धीरे धीरे इंटरेस्टिंग होगा बच्चों चैप्टर, बहुत बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। ठीक है, अभी शुरुआत में लगेगा कि हाँ यार क्या पढ़ रहे हैं अजीब सा, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे जैसे आप इसको पढ़ना शुरू करोगे इसमें आपका इंटरेस्ट बनना शुरू हो जाएगा। एक दो अभी दो, दूसरी क्लास के बाद ही देखना ये चैप्टर बड़ा बेहतरीन बन जाएगा, आपको मजा आने लग जाएगा इस चैप्टर में। आप खुद कहोगे कि हाँ कि सर मजा आ गया, चैप्टर क्या बेहतरीन चैप्टर है, मज, मतलब एक एक चीज, एक एक पॉइंट क्लियर होता चला जाएगा और आप खुद ही अपने आप का साइंटिस्ट फील करोगे। तो जरा देखो, ठीक, तो जरा ध्यान से देखना, मैग्नीशियम रिबन के बारे में आपको मैं एक बात बताता हूं। प्यारे बच्चों, मैग्नीशियम रिबन क्या हुआ भाई, एक ऐसी पत्ती, एक ऐसी स्ट्रिप जो मैग्नीशियम की बनी हुई है। ठीक है, अब रिबन इसलिए बोलते हैं क्योंकि पीट पीट के काफी पतला सा कर देते हैं, तो इस वजह से इसको मैग्नीशियम रिबन बोलते हैं। ठीक है, बना होता है मैग्नीशियम का। अच्छा, अब बात क्या है, अब बच्चों हमें ना इसके लिए एक छोटा सा प्रैक्टिकल दिया गया कि भाई इसकी रिएक्शन करके दिखाओ और बाद में इक्वेशन के फॉर्म में लिखो। ठीक है जी, हम पहले रिएक्शन दिखा देंगे, उसके बाद इक्वेशन के फॉर्म में लिख भी देंगे, कोई दिक्कत नहीं है अभी। तो पहले रिएक्शन दिखाते हैं। अच्छा, अब जैसे पहले गर्मियों की छुट्टियां तो पड़ती ही थी और इस बार भी अनाउंस हो ही गई है जून में, और नहीं भी पड़ती तो क्या फर्क पड़ रहा है, लॉकडाउन की वजह से आपकी छुट्टियां छुट्टियां चल रही है इस टाइम पे, ठीक है। तो भाई जब ये छुट्टियां चल रही है तो अब इसमें क्या करना है आपको, अब सिंपल सी बात है आपको भाई क्या मैं अब जब आप स्कूल गए फॉर एग्जांपल, चलो मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, आप जब गर्मियों की छुट्टियों के बाद जब स्कूल जाते हैं तो आप क्या देखते हैं कि भाई जहां तक डेस्क है वहां तक भाई धूल ही धूल, उस पर धूल धूल। तो आप लोग बड़े ईमानदारी के साथ अपने दोस्त के साथ क्या करते हैं, उसका बैग लेते हैं और कर देते हैं साफ। बैग बैग भी गया और भाई डेस्क भी साफ हो गया, आराम से बैठ गए, यही करते हो, ठीक है। तो मतलब क्या हमने क्या देख लिया बच्चों, हमने क्या देख लिया, ये हमने अपने बचपन में एक छोटी मोटी हरकतें करके, छोटी मोटी हम लोगों ने इस तरीके से खेल खेल में एक साइंस का टॉपिक देख लिया। क्या देखा हमने टॉपिक भाई, कि जब बच्चों आपने इस मैग्नीशियम रिबन को लेकर आए तो इसके ऊपर भी एक लेयर चढ़ी हुई थी बच्चों, इसके ऊपर भी एक लेयर चढ़ी हुई थी, ठीक है। और उस लेयर का नाम था बच्चों बेसिक मैग्नीशियम कार्बोनेट। हिंदी में भी नाम यही है, बेसिक या क्षारीय भी लिख सकते हो, ठीक है, मैग्नीशियम कार्बोनेट, ठीक है बच्चों, बेसिक मैग्नीशियम कार्बोनेट। अब करना क्या है, रैगमाल लेना है, सैंड पेपर। आप लोगों ने देखा होगा जब आपके घर पे व्हाइट वॉशिंग होती है तो दरवाजे को गत्ता टाइप का होता है, उसमें छोटे छोटे से दाने दाने से होते हैं, उसे रगड़ते हैं तो साफ हो जाता है। तो बस वही चीज लेनी है और इसके ऊपर रगड़ देना है, ठीक है। जैसे हमने बताया ना अभी कि डेस्क को हम भाई कपड़े से रगड़ देंगे, डेस्क साफ, तो बस वही सेम चीज है यही कि इसको रैगमाल से सैंड पेपर से रब करोगे तो क्या होगा भाई, ये लेयर इसके ऊपर से हट जाएगी। और हटाना क्यों जरूरी है, क्योंकि जब हम इसे हटाएंगे तो ये जलने में आसानी, आराम से जल जाएगा, ठीक है, और प्रैक्टिकल बिल्कुल साफ सुथरा होगा। और जबकि इसके साथ जलाएंगे तो थोड़ी दिक्कतें आएंगी, जलाने में इतने आसानी से नहीं जलेगा, ठीक है। अच्छा, तो रैगमाल से हमने इसको साफ कर दिया। जब साफ कर देंगे तो अब क्या होगा, अब हम इसे बच्चों जलाएंगे। अब हम इसे क्या करेंगे, जलाएंगे। अब जलाएंगे जब हम इसे बच्चों, तो एक बात ध्यान रखना, मैं जब जब आपको जलाने वाली बात बोलूंगा ना कि हाँ भाई जला रहे हैं जला रहे हैं, तो समझ लेना वहां पर ओ टू से काम ले रहे हैं हम, ठीक है। ऑक्सीजन के साथ कहीं ना कहीं रिएक्शन चल रही है। क्या चल रही है, ऑक्सीजन के साथ कहीं ना कहीं रिएक्शन चल रही है। तो बस जैसे हम बोले कि हाँ भाई आग जलाई जा रही है, तो बस उस टाइम पे आपके दिमाग में आग नहीं चलना चाहिए, आपके दिमाग में चलना चाहिए कि कोई एक ऐसी चीज है जो ऑक्सीजन से रिएक्शन कर रहा है। मेरी बात पल्ले पड़ गई सभी बच्चों को? अच्छा, तो ये था मैग्नीशियम, ये था कौन भाई, आग। और आग क्या होता है, ओ टू, जो कि इसके साथ रिएक्शन कर रहा है। अच्छा, अब सिंपल सी बात अपने दिमाग में डालो इस बात को कि जब भी किसी चीज को आप जलाते हो तो जलाने के बाद वो राख बन जाती है, हाँ कि ना?
चलो जी ये भी राख बन गया। लो जी नेक्स्ट स्टेप में ये ऐसे ऐसे ये राख बन गया भाई ये, ठीक है, ये राख बन गया भाई, ठीक है। अब इस राख का भी अपना ही कोई नाम होगा, क्यों? क्योंकि भाई पहले तो ये सिर्फ मैग्नीशियम था, समझ रहे हो मेरी बात को, पहले तो ये सिर्फ मैग्नीशियम था, लेकिन जब आग जली तो आग जलने के बाद वो राख बन गया। तो राख बनने का कारण क्या रहा? आग के साथ मिलना। जब वो आग के साथ, फायर के साथ जब मिला तब जाके वो जला, और जलने से नई चीज क्या बनी? देखो कंपोनेंट आया, याद आया रिएक्शन क्या बोला था, जब दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट आपस में मिलके एक नई चीज को रिप्रेजेंट करे तो वही होती है CHEMICAL REACTION. तो देखो इसके साथ मिला, मिलने के साथ ये बना, ठीक है। अब मान लीजिए इसको मैंने वाटर में मिला दिया, मैंने किसमें मिला दिया? वाटर में, पानी में मिला दिया। किसको? इस एस को। जब इसको मैं पानी में मिला दूंगा तो ये मिल्की कलर का, दूधिये रंग का हो जाएगा। कैसा हो जाएगा बच्चों? दूधिया रंग का हो जाएगा, पूरा मिल्की मिल्की हो जाएगा, पूरा देखने में ऐसा लगेगा तो भाई दूध है, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा। तो फिर देखा हमने क्या कि अब पहले भाई ये दूधिया नहीं लग रहा था, लेकिन जब देखा तो भाई मिल्की कलर का बन गया ये। तो मतलब क्या हुआ, फिर से वही वाली बात कि हमने कोई दो कंपोनेंट मिलाए, मिलाने के बाद एक नई चीज हमें प्राप्त हो गई। तो हमने क्या देखा बच्चों कि CHEMICAL REACTION क्या होता है। तो बस सिंपल सी बात, CHEMICAL REACTION वो होता है जब दो या दो से अधिक कंपोनेंट्स को, पदार्थों को आपस में मिलाया जाए और उससे एक नए सब्सटेंस, नए पदार्थ की उत्पत्ति हो या फॉर्मेशन हो, उसी को हम क्या कहते हैं भाई, CHEMICAL REACTION. जैसे अब ये तो होगी CHEMICAL REACTION. अब मैं आपको EQUATION बना के दिखाता हूं, तो देखिए जरा ध्यान से देखना। कौन था बच्चों? मैग्नीशियम था, ठीक है। क्या किया हमने? आग जलाया। आग जलाने का मतलब किससे रिएक्शन? ऑक्सीजन से। जब बच्चों ये दोनों आपस में मिलेंगे तो मिलके बनाएंगे एम जी ओ, यानी कि ये जो एस है वो कौन है? एम जी ओ। ये कौन है? एम जी ओ। अब कहोगे भैया ये तो M, M G है, ये ओ टू है, तो एम जी ओ कैसे बना? तो बस वेट करते जाओ, एक एक बात बताऊंगा, ठीक है, पूरा साइंटिस्ट बना के भेजूंगा टेंथ क्लास के लेवल पर, ठीक है। उसके बाद आप आगे जाके जब इलेवेंथ में किसी भी टीचर के पास जब साइंस पढ़ेंगे तो खुद आपको अपने आप फील होगा कि एक एक चीज भाई हमें समझ में आ रही है, और इस तरीके से आपको ये फील नहीं होगा कि जी यहाँ पे सर ने क्या पढ़ा दिया और वहां पे सर ने हमने क्या पढ़ा दिया, ठीक है। एक एक चीज आपको सब कुछ क्लियर होती चली जाएगी, ठीक। तो अभी बिल्कुल बेसिक, अभी तो मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि इसके मिलने से ये बना। अब ये बना कैसे, नाइन्थ क्लास में सीख चुके हो, लेकिन दोबारा सिखाऊंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। अब ये है भाई राख, ठीक है। अब ये जो राख इन दोनों से मिलके बनी वो कौन बनी? एम जी ओ, ठीक है जी। अच्छा, अब इस एम जी ओ को हमने क्या किया? वाटर में मिला दिया। तो जब भाई जब हमने एम जी ओ को वाटर में मिलाया तो मिलाने से बना क्या बच्चों? मिलाने से बना क्या? मिलाने से बना M G O H twice. क्या बन गया? M G O H twice. यानी ये जो पानी बना, ये जो पानी के अंदर एम जी ओ हमने मिलाया, वो क्या बन गया? M G O H twice. तो प्यारे बच्चों आप खुद देख रहे हो, आपने क्या देखा कि भाई मैंने क्या बताया था कि CHEMICAL REACTION क्या है, जब दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट आपस में मिले और एक नई चीज दे। तो देखो दो मिला एक नई चीज, दो मिले दो मिले एक नई चीज। यानी हमने क्या देखा कि जब दो या दो से ज्यादा चीजें आपस में मिलके नई चीजें बना रहे हैं तो बस वही CHEMICAL REACTION होती है, वही रासायनिक अभिक्रिया होती है। और जब हम उसको फॉर्मूले के रूप में, सूत्र के रूप में, सिंबल्स के रूप में लिख के दिखाते हैं तो उसी को क्या कहा जाता है? CHEMICAL EQUATION, रासायनिक समीकरण। देख रहे हो एक टॉपिक पे मैंने इतना टाइम दिया है जानबूझ के, ठीक है, ताकि आपको खूब अच्छे से समझ में आए एक एक बात। अब बात आती है इसके ना, इसका नाम, तो एमजी का तो मैग्नीशियम होता ही है, इसका ऑक्सी इसका ऑक्सीजन होता है, तो इसका क्या बन गया? Magnesium oxide. क्या बन गया? Magnesium oxide. और इसका क्या है? मैग्नीशियम ऑक्साइड, इसका है वाटर, तो ये क्या बन गया? Magnesium hydroxide. क्या है? Magnesium hydroxide. तो प्यारे बच्चों आपको यहां तक कि ये बात समझ में आ गई होगी कि मैं CHEMICAL REACTION और केमिकल इक्वेशन के बारे में क्या बताना चाहता था। तो CHEMICAL REACTION के बारे में एक बार फिर से दोहरा लेते हैं। CHEMICAL REACTION वो है जो दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट के मिलने से, पदार्थों के मिलने से एक नई चीज बना के दे। और केमिकल इक्वेशंस, रासायनिक समीकरण वो है जो क्या करे भाई, उन्हीं रिएक्शन को सिंबल्स के रूप में, संकेतों के रूप में लिख के दिखाया जाए तो क्या कहा जाता है भाई? CHEMICAL EQUATION, रासायनिक समीकरण। सभी बच्चों को क्लियर हो चुका है। इसे नोट करेंगे और नोट करने के बाद फिर हम अगले पड़ाव पर चलते हैं, ठीक है। तो बच्चों ये दो इक्वेशन मैंने यहाँ पे लिख दिया आपके लिए, ठीक है। इसका तो मैंने बता ही दिया था, Mg plus O two और क्या बना? M G O, और M G O plus H two O क्या बना? M G O H two I। अच्छा, मैंने इसके बारे में एक बात कही थी बच्चों आपसे कि ये मिल्की कलर का हो जाता है। क्या हो जाता है? मिल्की कलर का हो जाता है, ठीक है, दूधिये रंग का हो जाता है। अच्छा, तो इस दूधिये रंग से क्या पता चल रहा है भाई? दूधिये रंग से क्या पता चल रहा है? इससे यह पता चलता है बच्चों, सबसे पहली बात, इस रंग से इसका एक नाम और पड़ा इस रंग की वजह से, और उसका नाम क्या है? इसका नाम है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया।
मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। हिंदी वालों के लिए भी यही नाम है, ठीक है। ऐसा नहीं बोलेंगे मैग्नीशियम का दूध, ऐसा नहीं बोलना है यहाँ पे, ठीक है। आपको यहाँ पे सिंपल सा रखना है भाई, यहाँ पे भी नाम क्या रहेगा, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ठीक है बच्चों। हिंदी में भी यही नाम रहेगा इसका, ठीक है। इसके दूधिया रंग के कारण ये पड़ा। अच्छा, अब इसका एक ना बहुत खास यूज भी है। ये क्या करता है बच्चों, ये एक प्रकार का एंट एसिड होता है। एंट एसिड मतलब क्या भाई, एंटी एसिड। क्या होता है, एंटी एसिड मतलब प्रति अम्ल। क्या होता है, प्रति अम्ल। अब ये क्या चीज बोल गया भाई मैं, प्रति अम्ल। तो बच्चों जैसे एसिडिटी जब होती है, ठीक है, तो आप देखे हुआ आप लोगों ने छह सेकंड में भाई एसिडिटी भगाए, किस चीज से, इनो पी के, इतना तो पता चल गया होगा। तो ये जो इनो जैसे कंटेंट होते हैं वो इन्हीं सारे प्रोडक्ट से मिलके बने होते हैं। सिर्फ यही नहीं होता है, और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन मिल्क ऑफ मैग्नीशिया उनमें से एक है जो प्रति अम्ल का काम करता है, एंटी एसिड का काम करता है कि भाई हमें इसकी मात्रा से अगर हम ये पी लें तो हम अपनी एसिडिटी को दूर कर सकते हैं। लेकिन ये नहीं कि हाँ कल को किसी को एसिडिटी हो जाए तो आप तुरंत मैग्नीशियम जला के उसको पानी मिला के पिला दो, ऐसा मत कर देना, ठीक। इसमें बहुत सारी चीजें आती हैं, ठीक है, इसमें बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन ये एक ऐसा कंपोनेंट है जो एंटी एसिड प्रति अम्ल बनाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इसका यूज कहाँ होता है, तो भाई एंटी एसिड बनाने में यूज होता है, प्रति अम्ल बनाने में, ठीक है बच्चों। चलिए, तो अब इसके बाद आप सात आठ लाइनें छोड़ दीजिए, इसको मैं पूरा ब्री, ब्रीफ में तो नहीं, थोड़ा सा एक्स्ट्रा करके लिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं इसको पूरा डिस्क्राइब करके लिखवा दूंगा, ठीक है। कम से कम आप नौ लाइन, नौ से दस लाइनें छोड़ दीजिए, नौ से दस लाइनें छोड़ दीजिए, इसको मैं लिखवाऊंगा। इसके बाद हम नेक्स्ट पड़ाव पे चलते हैं। तो फटाफट इसको नोट कीजिए, आगे बढ़ते हैं।